अभी हाल ही में हमारे अंतरिक्ष विभाग ने वार्षिक समीक्षा 2022 जारी की है और ये आप देखेंगे विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंडर में आता है। और अंतरिक्ष विभाग की बात करें तो 1972 में इसकी स्थापना हुई थी। तो अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो उपलब्धियां भारत की रही हैं उन्हीं के बारे में बताया गया है। और याद रखिए, इस क्लास से, इस समीक्षा से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या फिर वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वो चाहे सेंट्रल लेवल का हो या स्टेट लेवल का हो। हमारी अंतरिक्ष एजेंसी की बात होती है तो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलोर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अगर अंतरिक्ष विभाग की उपलब्धियां इस साल हम लोग देखें 2022 के लिए, तो प्रमुख मिशन में 2014 से अब तक कुल मिलाकर 44 अंतरिक्ष यान मिशन, 42 प्रक्षेपण यान मिशन और 5 प्रौद्योगिकी प्रदर्शक सफलतापूर्वक पूरे किए गए हैं। और चंद्रयान 2 आप लोगों ने सुना होगा, 2019 में चंद्रयान 2 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। यह अनुसंधान समुदाय के लिए महत्वपूर्ण वैज्ञानिक डेटा प्रदान कर रहा है। एक आप देखेंगे 50वां पीएसएलवी प्रक्षेपण यान, ये दिसंबर 2019 में PSLV C forty eight RISAT बाईस बी आर वन का प्रक्षेपण वर्क हॉर्स लॉन्च वाहन पीएसएलवी 50 का प्रक्षेपण था और रीसेट टू बी आर वन सीमा पर चौबीसों घंटों निगरानी कर घुसपैठ पर रोक लगाएगा। ISRO system for safe and sustainable operations management, इसे शॉर्ट में I S four O M के नाम से जानते हैं। जुलाई 2022 में विज्ञान मंत्रालय ने ISRO system for safe and sustained operations management को राष्ट्र को समर्पित किया था। यह एक ऐसी सुविधा है जिसकी कल्पना राष्ट्रीय विकास के लिए बाहरी अंतरिक्ष के सतत उपयोग के लाभों को प्राप्त किए हुए करते हुए सुरक्षा और स्थिरता सुनिश्चित करने हेतु समग्र दृष्टिकोण के साथ की गई है। एक आपने देखा होगा प्रक्षेपण यान मार्क तीन L V M launch vehicle mark one wave India one mission ने को अक्टूबर 2022 में सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। इस लॉन्च के साथ एल वी एम थ्री आत्मनिर्भरता का उदाहरण है और वैश्विक वाणिज्यिक लॉन्च सेवा बाजार में भारत की प्रतिस्पर्धात्मकता को बढ़ाता है।
एक आप लोगों ने सुना होगा integrated man parachute air drop test I M A T. Gaganyaan कार्यक्रम के हिस्से के रूप में नवंबर 2022 में Babina field fire range Jhansi Uttar Pradesh में क्रू मॉड्यूल डिक्लेरेशन सिस्टम का integrated man parachute air drop test सफलतापूर्वक किया गया है। एक आप देखेंगे इनफ्लेटेबल एरोडायनामिक डिसेलेट डिसेलेरेट अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने भविष्य के मिशनों के लिए कई अनुप्रयोगों के साथ एक game changer inflatable aerodynamic decelerator IAD के साथ नई तकनीक का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया है। आईएडी के पास विभिन्न प्रकार के अंतरिक्ष अनुप्रयोगों जैसे रॉकेट चरणों की पुनर्प्राप्ति, मंगल या शुक्र पर पेलोड उतारने और मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशनों के लिए गम लिए अंतरिक्ष पर्यावास बनाने की बड़ी क्षमता है। एक आप देखेंगे ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी सी चौवन। पीएसएलवी सी चौवन ने नवंबर 2022 में भारत भूटान सेट सहित आठ नैनो उपग्रह की सफलतापूर्वक आईओएस जीरो छह उपग्रह लॉन्च किया था और नए उपग्रह का प्रक्षेपण भूटान के राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक की भूटान के विकास के लिए आईसीटी और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सहित उन्नत प्रौद्योगिकी का उपयोग करने की योजना का समर्थन करने के भारत के प्रयासों का हिस्सा है। एक आप देखेंगे शैक्षणिक और सहायता क्षमता निर्माण आउटरीच अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी ऊष्मा ऊष्मायन केंद्र 2018 से अंतरिक्ष अनुसंधान गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए देश के कुछ प्रमुख स्थानों पर अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी ऊष्मायन केंद्र स्थापित किए गए। इस पहल के अंतर्गत वर्तमान में नौ अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल शैक्षणिक संस्थानों में काम कर रहे हैं और छह अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी संस्थान ऊष्मायन केंद्र और छह क्षेत्रीय अंतरिक्ष शैक्षणिक केंद्र भी संचालित हैं वर्तमान में। सतीश धवन अंतरिक्ष विज्ञान केंद्र की बात करें तो हाल ही में सतीश धवन अंतरिक्ष विज्ञान केंद्र की स्थापना इसरो डीओएक्स और केंद्रीय विश्वविद्यालय जम्मू द्वारा संयुक्त रूप से की गई थी। इसरो द्वारा यूनी स्पेस नैनो सैटेलाइट असेंबली और प्रशिक्षण जून 2018 में भारत द्वारा असेंबली एकीकरण और परीक्षण पर हैंड्स ऑन प्रशिक्षण और सैद्धांतिक शोध के संयोजन द्वारा नैनो उपग्रहों के विकास पर क्षमता निर्माण प्रशिक्षण कार्यक्रम इसरो द्वारा यूनी स्पेस नैनो सैटेलाइट असेंबली एवं प्रशिक्षण की घोषणा की गई थी। एक आप देखेंगे युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम, ये वर्ष 2019 में इसरो ने सरकार के जय किसान जय माफ करिए जय विज्ञान जय अनुसंधान वाले दृष्टिकोण के अनुरूप युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम या युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम नामक एक वार्षिक विशेष कार्यक्रम की शुरुआत की थी 2019 में। कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? बाह्य अंतरिक्ष के आकर्षक क्षेत्र में युवा प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान और अंतरिक्ष अनुप्रयोगों पर बुनियादी ज्ञान प्रदान करना है।
एक आप देखेंगे स्पेस टेक इनोवेशन नेटवर्क। दिसंबर 2022 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन और सोशल अल्फा ने space tech innovation network launch करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे, जो बढ़ते अंतरिक्ष, जो बढ़ते अंतरिक्ष उद्यमशीलता पारिस्थितिकी तंत्र के लिए नवाचार उद्यम विकास हेतु भारत का पहला समर्पित मंच है। सुरक्षा उद्योगों की भागीदारी में बढ़ोतरी, ये आप देखेंगे न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड 2019 में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड को भारत सरकार के पूर्ण स्वामित्व वाले उपक्रम केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम के रूप में शामिल किया गया है। इसका उद्देश्य भारतीय उद्योगों में अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए उच्च प्रौद्योगिकी विनिर्माण आधार को बढ़ाने और घरेलू तथा वैश्विक खरीदारों की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के उत्पादों, सेवाओं का व्यावसायिक रूप से दोहन करने में सक्षम बनाना है। और जी सैट चौबीस संचार उपग्रह जो कि एन एस I L का पहला मांग संचालित मिशन है, को जून 2022 में फ्रेंच गुयाना के कोरो से लॉन्च किया गया था। और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र, भारतीय अंतरिक्ष अवसंरचना का उपयोग करने के लिए निजी कंपनियों को समान अवसर प्रदान करने के लिए I N space launch किया गया। और यह इसरो और अंतरिक्ष से संबंधित गतिविधियों में भाग लेने या भारत के अंतरिक्ष संसाधनों का उपयोग करने वाले प्रत्येक व्यक्ति के बीच एकल बिंदु इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। भारतीय अंतरिक्ष संघ तो I S P A भारतीय अंतरिक्ष उद्योग की सामूहिक अभिव्यक्ति बनेगा और I S P A का प्रतिनिधित्व प्रमुख घरेलू और वैश्विक निगमों द्वारा किया जाएगा, जिनके पास अंतरिक्ष उपग्रह प्रौद्योगिकी में उन्नत क्षमता है। पहली निजी लॉन्च पैड मिशन नियंत्रण केंद्र, नवंबर 2022 में पहले निजी लॉन्च पैड और मिशन नियंत्रण केंद्र की स्थापना S D C S D S C SAR के इसरो परिसर में Messrs Agnikul Cosmos private limited Chennai द्वारा की गई है। ये छोटे छोटे पॉइंट हैं, इन्हें एक से दो बार आप लोग देख लीजिए, वो निकल जाइए। भारतीय अंतरिक्ष नीति 2022, तो भारतीय अंतरिक्ष नीति 2022 को अंतरिक्ष आयोग द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है। इस नीति के लिए उद्योग समूहों के साथ व्यापक विचार विमर्श किया गया है और अंतर मंत्रालयी परामर्श के साथ ही अधिकार प्राप्त प्रौद्योगिकी समूह द्वारा समीक्षा की गई है और यह आगे की अनुमोदन प्रक्रिया के अंतर्गत। आपदा प्रबंधन, बाढ़ की निगरानी, बाढ़ग्रस्त राज्यों के बाढ़ जोखिम क्षेत्र एटलस का निर्माण, बाढ़ पूर्व चेतावनी मॉडल का विकास करना, कई दैनिक पहचान और बगना अग्नि के प्रसार, चक्रवात ट्रैक का पूर्ण पूर्वानुमान, भूकंप की तीव्रता और भूस्खलन, भूकंप और भूस्खलन के कारण हुए नुकसान का आकलन करने के लिए ये किया गया है। कोविड नाइन्टीन महामारी, ये आप देखेंगे संबंधी सहायता, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान मैकेनिकल वेंटिलेटर और मैकेनिकल ऑक्सीजन कंसल्टेटर जैसे उपकरणों को विकसित किया गया और प्रौद्योगिकी को भारतीय उद्योगों में स्थापित किया गया है। ये आप देखेंगे कि वार्षिक समीक्षा है ना जो अंतरिक्ष विभाग की, उसके तहत ये उपलब्धियां हम लोगों ने हासिल की हैं। ठीक है, तो इन्हें आप लोग पढ़ लीजिए एक से दो बार। इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चंस ही आप देखिए सिविल सर्विस में पूछ लेता है। कई बार आप लोग मुख्य परीक्षा में आंसर राइटिंग कर रहे होते हैं, वहाँ भी आप लोगों को काफ़ी फायदा मिलता है। ठीक है।